नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल Examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग UPPCS Exam 2023 के लिए उत्तरप्रदेश स्पेशल सामान्यअध्ययन के प्रश्नों को हल करेंगे। इस वीडियो में आपको यूपी स्पेशल से जुड़े जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न अभी तक परीक्षा में जो है पूछे जाते हैं तो उन प्रश्नों को शामिल किया गया है और आगे भी आपके जो यूपीपीसीएस या अन्य यूपी के एग्जाम होने वाले हैं उनके लिए प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो वीडियो को आप लोग लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। आपको यूपीपीसीएस का एग्जाम डेट जो है पता ही होगा, 14 मई 2023 प्रस्तावित है एग्जाम डेट यूपीपीसीएस का। तो आइए देखते हैं। पहला प्रश्न है आज का, उत्तर प्रदेश विधान परिषद की सदस्य संख्या कितनी है? तो आपको पता होगा यूपी स्पेशल से करीब यूपीपीसीएस में 10 से 15 क्वेश्चन जो है पूछा जाता है। तो पहला जो प्रश्न है आपका, विधान परिषद की सदस्य संख्या पूछा गया है यूपी में कितना है, तो 100 सही होगा, यहाँ पे बी विकल्प सही हो जाएगा। और यदि विधानसभा में सदस्यों की संख्या पूछा जाता तब आपका हो जाता 403। तो दोनों याद रखिएगा, विधानसभा सदस्यों की संख्या कितना है यूपी में 403 है और विधान परिषद के सदस्यों की संख्या कितनी है यूपी में तो 100 है। वहीं पे यदि राज्यसभा पूछा जाए तो 31 है और लोकसभा जो सदस्यों की संख्या यूपी में वो है 80। तो ये भी याद रखिएगा। दूसरा प्रश्न देखते हैं, उत्तर प्रदेश में अब तक कितनी बार राष्ट्रपति शासन लगाया जा चुका है? तो यूपी में राष्ट्रपति शासन अब तक 10 बार लगाया जा चुका है, यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। तीसरा प्रश्न है, राज्य वित्त आयोग है ये एक, तो ऑप्शन से आपको जो है बताना है कि कौन सा सही होगा, विधिक संस्था है कि असंवैधानिक संस्था है या संवैधानिक है या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो राज्य वित्त आयोग ये आपका संवैधानिक संस्था है, इसका भारत के संविधान में वर्णन भी है। यदि देखा जाए तो अनुच्छेद 243 आई में राज्य वित्त आयोग के गठन संबंधी जो है प्रावधान दिए गए हैं। 243 आई में भी है और 243 वाई में भी जो है राज्य वित्त आयोग के गठन का प्रावधान इसमें दिया गया है। तो ये संवैधानिक संस्था है। चौथा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला मुख्यमंत्री हैं? तो आप सबको पता होगा उत्तर प्रदेश की जो प्रथम महिला मुख्यमंत्री हैं वह है श्रीमती सुचेता कृपलानी। बी ऑप्शन आपका सही है यहाँ पे। सरोजनी नायडू ये उत्तर प्रदेश की प्रथम जो है राज्यपाल है, महिला राज्यपाल, तो इनको भी याद रखिएगा। यदि पूछा है उत्तर प्रदेश की प्रथम या महिला राज्यपाल कौन थी तो वह थी श्रीमती सरोजिनी नायडू। और मुख्यमंत्री पूछा गया तो श्रीमती सुचेता कृपलानी सही हो जाएगा। पांचवा प्रश्न है, अब तक उत्तर प्रदेश में कितनी महिलाएं मुख्यमंत्री के पद पर रह चुकी हैं?
तो अब तक दो लोग जो है, दो महिला मुख्यमंत्री रह चुकी हैं। पहली महिला जो थी वह श्रीमती सुचेता कृपलानी थी और दूसरी जो है वह मायावती। तो यहाँ पे दो सही होगा, सी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो विधानसभा के जो प्रथम अध्यक्ष थे वह थे पुरुषोत्तम दास टंडन। बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा यहाँ पे। और वर्तमान आपको बताना है विधानसभा अध्यक्ष उत्तर प्रदेश की कौन है, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कौन है। तो उनका नाम है, बता दिया जा रहा है आपको, सतीश महाना। सतीश महाना ये वर्तमान में उत्तर प्रदेश विधानसभा के जो है अध्यक्ष हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश कितने वर्ष तक अपने पद पर बने रह सकते हैं? तो यह जो है बासठ वर्ष तक। यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। उच्च न्यायालय पूछा गया यानी कि हाई कोर्ट के न्यायाधीश कितने वर्ष तक अपने पद पर बने रह सकते हैं? तो बासठ वर्ष तक वह अपने पद पर बने रह सकते हैं। और यही यदि सुप्रीम कोर्ट पूछा होता उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश कितने वर्ष तक अपने पद पर बने रह सकते हैं, तो वह पैंसठ वर्ष होगा। तो दोनों याद रखिएगा, हाई कोर्ट जब भी पूछे या उच्च न्यायालय तो उनकी जो रिटायरमेंट है वह बासठ वर्ष है, और सुप्रीम कोर्ट पूछा जाए या उच्चतम न्यायालय पूछा जाएगा तब पैंसठ वर्ष उनका जो है रिटायरमेंट है। अगला क्वेश्चन है, राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों को हटाने का अधिकार किसको है? तो राष्ट्रपति को है। यहाँ पे ये ऑप्शन सही हो जाएगा। राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति का प्रावधान भी राष्ट्रपति को है और हटाने का प्रावधान भी जो है राष्ट्रपति को है। तो ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन कब किया गया था? तो सन 2002 में उत्तर प्रदेश राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन किया गया था। यहाँ पे डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि ग्राम पंचायत का सदस्य या प्रधान चुने जाने हेतु न्यूनतम आयु निर्धारित की गई है कितने वर्ष? तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी, सी ऑप्शन सही होगा यहाँ पे 21 वर्ष। ग्राम पंचायत का सदस्य या प्रधान चुने जाने हेतु न्यूनतम आयु जो निर्धारित की गई है वह 21 वर्ष निर्धारित की गई है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश विधानसभा का गठन अब तक कितनी बार किया जा चुका है? तो अब तक 18 बार जो है उत्तर प्रदेश विधानसभा का गठन किया जा चुका है। यहाँ पे डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। और उत्तर प्रदेश विधान परिषद का गठन किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? तो अनुच्छेद पूछा गया है, इसका सही आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के तहत जो है विधान परिषद, उत्तर प्रदेश विधान परिषद का गठन जो है किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री नहीं रहे हैं?
तो यहाँ पे ऑप्शन जो सही हो जाएगा सी विकल्प सही होगा, नित्यानंद स्वामी ये उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री नहीं रहे हैं। बाकी गोविंद बल्लभ पंत ये उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री थे। टी एन सिंह, राम नरेश यादव ये सभी जो है मुख्यमंत्री रह चुके हैं यूपी के, लेकिन नित्यानंद स्वामी यह मुख्यमंत्री नहीं रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की सोलहवीं विधानसभा के सर्वसम्मति से कौन अध्यक्ष यानी कि स्पीकर चुने गए थे? तो वर्तमान में आपको पता होगा कि अठारहवीं विधानसभा आई है और यहाँ पे सोलहवीं पूछा गया है। तो सोलहवीं विधानसभा के जो अध्यक्ष थे वह थे माता प्रसाद पांडे, यानी कि बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। वर्तमान में जो विधानसभा के अध्यक्ष हैं, अभी पिछले क्वेश्चन में आपको बताया गया सतीश महाना है विधानसभा के अध्यक्ष यानी कि स्पीकर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश विधानसभा के 2012 के चुनाव में कितनी महिलाएँ निर्वाचित हुई थीं? तो ये आपका 2012 का डाटा इसमें पूछा गया है उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव से संबंधित। तो 36 यहाँ पे सही होगा, बी ऑप्शन, 36 महिलाएँ निर्वाचित हुई थीं। और निम्नलिखित में से कौन राज्यपाल की नियुक्ति करता है? तो राज्यपाल की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, यानी कि डी ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पे सही हो जाएगा। और निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश के राज्यपाल नहीं रहे हैं? तो उत्तर प्रदेश के राज्यपाल राम नरेश यादव नहीं रहे हैं, बल्कि मुख्यमंत्री रहे हैं। चंद्रेश्वर प्रसाद नारायण, मोतीलाल वोरा और मोहम्मद शफ़ी कुरैशी ये उत्तर प्रदेश के राज्यपाल रह चुके हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत की स्वतंत्रता के बाद उत्तर प्रदेश यानी कि संयुक्त प्रांत, यूपी का जो पुराना नाम है वह संयुक्त प्रांत ही था, कि पहली राज्यपाल कौन थी? तो उस समय जो राज्यपाल थी वह श्रीमती सरोजिनी नायडू थी। यहाँ पे आपको पहले भी बताया गया, उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? श्रीमती सरोजिनी नायडू थी। और उत्तर प्रदेश से लोकसभा में कितने सदस्य चुने जाते हैं? तो पहला ही क्वेश्चन में आपको बताया गया था कि विधानसभा, विधान परिषद, राज्यसभा और लोकसभा में कितने सदस्य यूपी से चुने जाते हैं। हमेशा ये प्रश्न बनता है, कोई भी एग्जाम हो स्टेट लेवल का, तो ये यहाँ से प्रश्न जरूर मिलेगा आपको। तो यहाँ पे लोकसभा पूछा गया है, लोकसभा में कितने सदस्य उत्तर प्रदेश से चुने जाते हैं? तो 80 सदस्य चुने जाते हैं यूपी से, ये विकल्प सही हो जाएगा। और राज्यसभा में यदि पूछा जाए तो इकतीस सदस्य जो है चुने जाते हैं यूपी से। अब विधानसभा आपको बताया गया है 403 सदस्य चुने जाते हैं विधानसभा से और 100 सदस्य जो है विधान परिषद से चुने जाते हैं यूपी से। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड उत्तर प्रदेश से कब पृथक यानी कि अलग हुआ था? तो उत्तराखंड यूपी से अलग हुआ था? सन 2000 में, यानी कि बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। उत्तर प्रदेश से राज्यसभा में कितने सदस्य चुने जाते हैं आपको बता ही दिया गया है, इकतीस सदस्य चुने जाते हैं, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और उत्तर प्रदेश में उच्च न्यायालय की खंडपीठ निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? तो खंडपीठ पूछा गया है, उच्च न्यायालय का कहाँ है? तो ये लखनऊ में है। और उत्तर प्रदेश का जो उच्च न्यायालय यानी कि हाई कोर्ट है वह आपका प्रयागराज में है, आपको पता ही है। खंडपीठ कहाँ है? तो लखनऊ में है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश लोक सेवा ट्रिब्यूनल की स्थापना की गई थी। तो सन 1975 में उत्तर प्रदेश लोक सेवा ट्रिब्यूनल की स्थापना की गई थी। ये विकल्प बिल्कुल यहाँ पे सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस समिति ने त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली की संस्तुति की थी? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, हमेशा यहाँ से प्रश्न बनता है। तो त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली की सिफारिश जो किए थे वह बलवंत राय मेहता समिति के द्वारा किया गया था। और बलवंत राय मेहता समिति का गठन पूछा है तो उन्नीस सौ सत्तावन में इस समिति का गठन हुआ था। इन्होंने ही त्रिस्तरीय पंचायती राज की जो है सिफारिश की थी। उसमें त्रिस्तरीय पंचायती में आपका क्या आ जाएगा? जिला पंचायत आएगा, क्षेत्र पंचायत और ग्राम पंचायत। तो कभी-कभी ये भी प्रश्न पूछा गया, त्रिस्तरीय प्रणाली में आपका जिला पंचायत याद रखिए, क्षेत्र पंचायत और ग्राम पंचायत आ जाएगा। तो सिफारिश की थी बलवंत राय मेहता समिति ने। अगला क्वेश्चन है, भारत में पंचायती राज व्यवस्था का शिल्पी किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है बी आर मेहता को। यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। भारत में पंचायती राज व्यवस्था का शिल्पी बी आर मेहता को कहा जाता है। और उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जिलों में से किसमें 112 वर्ष की बुजुर्ग महिला जिनका नाम था नौरोजी देवी को ग्राम प्रधान चुना गया था? तो ये थी आजमगढ़ की। सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और विधानसभा में सदस्यता हेतु न्यूनतम उम्र सीमा कितनी है? तो विधानसभा सदस्य बनने के लिए जो न्यूनतम उम्र सीमा है वह है 25 वर्ष। यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। और ग्राम पंचायत प्रतिनिधि के लिए 21 वर्ष है और विधानसभा सदस्य या लोकसभा सदस्य के लिए जो है 25 वर्ष निर्धारित किया गया है। राज्यसभा के लिए 30 वर्ष है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में निर्वाचित विधानसभा सदस्यों की कुल संख्या कितनी है? तो विधानसभा आपको बताया गया था पहले ही क्वेश्चन में 403 विधानसभा सदस्य हैं उत्तर प्रदेश में। और उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक विधानसभा सीटों वाला जिला कौन सा है?
तो ये है प्रयागराज। सर्वाधिक विधानसभा सीटों वाला जिला जो है वह यूपी का प्रयागराज है। ये ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही है। और अगला जो प्रश्न है आपका, उत्तर प्रदेश राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो ये भी आपको बताया गया कि उत्तर प्रदेश के जो पहले मुख्यमंत्री थे वह पंडित गोविंद बल्लभ पंत थे। ये ऑप्शन आपका बिल्कुल यहाँ पे सही है। वर्तमान मुख्यमंत्री का नाम आप सभी को पता होगा। तो दोस्तों ये था आपका यूपी स्पेशल सामान्य अध्ययन के प्रश्न, जो कि हमेशा यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। और आपको बता दें कि हमारे जो चैनल पे Current affairs स्पेशल का भी वीडियो UPPCS exam के लिए जो अपलोड किया गया है, तो जो लोग नहीं देखे हैं आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाइएगा और वहाँ से आपको जो है इसका Current affairs का और जीएस का सभी वीडियो वहाँ पे मिल जाएगा।